नमस्कार प्यारी बच्चो आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल मुनीश मैप्थ जिसके अंदर हम करने जा रहे हैं आठमी कक्षा का गिनित और आठमी कक्षा के गिनित के चौत्धे अध्याय की तीन एक्सराइज हमने कॉम्प्लीट कर ली हैं आज हम करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 4.4 रचनाई की ये चैप्टर है, तो शुरू करते हैं, पहला जो प्रशन है इस एक्सरसाइज का, वो ये है नेमनलिक्त चत्रपुजों की रचना करें, पहला इसका पार्ट है चत्रपुज D-E-A-R, जिसमें D-E 4 सेंडिमेटर है, E-A 5 सेंडिमेटर है, A-R 4.5 सेंडिमेटर है, कौन E 60 डिगरी का है, कौन E 90 डिगरी का है, जैसा कि आपको पहले भी पता है, कि चत्रपुज की रचना करने के लिए हमें कम से कम 5 मापों की अवशक्ता होती है, तो देखें इन्होंने भी हमें 1, 2, 3, 4, 5, 5 के 5 माप हमें दे दिए हैं, तो इसको हम रचना कैसे करेंगे, इसके लिए हम शुरू करते हैं D-E से, क्योंकि हमेशा ही हम यहां से शुरू करते आए हैं, जो भी पहली माप जी हमें देते हैं, D-E 4 सेंडिमेटर है, तो हम D से लेकर E तक 4 सेंडिमेटर अपने फुटे की साहिता से इसको ड् ठीक है, D-E बिंदू हमें प्रापत हो गया, उसके बाद E-E 5 सेंडिमेटर है, ठीक है, अगर E-E 5 सेंडिमेटर है, लेकिन 5 सेंडिमेटर लगाने से पहले यहां पे जो इसका एंगल है, कौन है, वो कितने डिगरी का दिया गया है, 60 डिगरी का, सबसे पहले एंगल E को हम 60 डिगरी का बनाएंगे, चाहे तो आप इसको प्रकार की साहिता से बना लें, चाहे D की साहिता से बना लें, ठीक है, तो फिर यहां पे आप 60 डिगरी का कौन बनाओंगे E पार, और यह इस कौन की बुजा आगे तक आप बढ़ा दोगे, ठीक है, उसके बाद 5 सेंडिमेटर पर कार खोल कर, E बिंदू को केंदर मान कर, एक चाप लगाओगे यहां पे, जो कौन वाली बुजा को A बिंदू पर काटेगी, कलियर, तो हमें प्रापत हो जाएगा A, A कौन, कलियर है न, उसके बाद, कौन A कितने डिगरी का है, 90 डिगरी का है, तो हम A बिंदू पर D उसके बाद, 4.5 cm, इसने कहा है कि A, R 4.5 cm है, देखो हमें इस साइड से तो दिया नहीं गया, ठीक है, D से हम कुछ भी नहीं लगा सकते, क्योंकि D से हमें कुछ भी माप नहीं दिया गया, R की तरफ, ना कोई कौन दिया गया है, ना ही इस बुजा की लंबाई दी गई, तो हम क्या करेंगे, 90 डिगरी का कौन बनाने के बाद, A बिंदू को के इंदर मान कर, 4.5 cm पर कार कोल कर, यहां से चाप लगा देंगे, जो इस 90 डिगरी वाले कौन की बुजा को R बिंदू पर काटेंगे, ठीक, फिर इस R को हम D से मिला देंगे, तो हमारे पास ये कम्प्लीट हो जाएगी, कलीर है न, बड़ा असान प्रशन है, थोड़ा सा ध्यान से देखें, D, E से शुरू करना है, 60 डिगरी का कौन बनाना है, 60 डिगरी के कौन की बुजा ये वाली जा रहे ही है, 5 cm पर कार कोलनी है, E बिंदू पर रखनी है, फिर यहां पर काट देना है, इन्होंने काट नहीं रखा, तो A बिंदू प्राप्रत हो गया, अब A पर 90 डिगरी का कौन आपको पता है, 4.5 cm A बिंदू को केंदर मानकर आपने चाप लगा देनी है, तो R बिंदू पता चल जाएगा, R D को मिला देना है, तो ये प्रशन था आपका पहला प्रशन, उसके बाद प्रशन नमबर 2, दूसरे प्रशन के अंदर गराम देखें, तो चतरबुज T R U E, टू, जिसमें T R 3.5 cm है, R U 3 cm है, U E 4 cm है, कौन R 75 डिगरी का है, कौन U 120 डिगरी का है, इसको हमने बनाना है, तो कैसे बनाएंगे, वही पहले की तरह, हम T R से शुरू करते हैं T R कितनी डिगरी यहां पे रिखें, 3.5 cm डिगरी, क्लियर है, फिर R कौन 75 डिगरी का है, 75 डिगरी का है, अब आपके पास दो अप्शन है, जा तो आप अपशत्तर डिगरी का कौन प्रकार की साहिता से बनाएं, या आप D की साहिता से बनाएं, प्रकार वैसे हमने यूज, हमने प्रकार ही करनी होती है, लेकिन बेटा यहां पे न, कई बार यह कौन ऐसे दे देती हैं, जो प्रकार की साहिता से बन ही नहीं सकते, जैसे 85 डिगरी का कौन है, 85 डिगरी का कौन हम D से ही बना पाएंगे, तो इसलिए R कोन चाहेए आप D से बनाने 75 डिगरी का, अगर आ दिएफे बनाया इन्होंने पहले नब़े का कौन बनाया ये है हमारे पास पहली जो चाप साथ डिगरि की दूसरी कि एकसो बीश की होती है नबबे डिगरि का कौन बने बीच में ठीक है 60 डिगरि और 90 डिगरि के कौन के बीच में से आप चाप लगाओगी दोनों तरफ तो आपके पास 75 डिगरी का कौन बन जाएगा चोटी क्लासों में आपने किया होगा चटी कक्षा में भी 75 डिगरी का कौन बनाना आ जाता है उसके बाद U पर है हमारे पास 120 का कौन लेकिन U तो हमें तब पता चलेगा ना जब हम R बिंदू से कोई चाप लगाएंगी तो इन्होंने क्या कह रखा है उपर देखें आप R U 3 सेंडिमेटर है तो हम 3 सेंडिमेटर पर कार को लेंगे R को के इंदरमान कर एक चाप लगा देगी तो हमें U बिंदू का बता देल गया अब देखें U बिंदू पर 120 का कौन है यह तो बना नहीं आता है आपको बड़ा सीम्पल है फिर 120 का कौन फिर U E 4 सेंडिमेटर बता रखी है U को के इंदरमान कर ठीक है 4 सेंडिमेटर पर हम एक चाप लगाएंगी जो 120 वाले कौन की जो हमने बुजा बनाई है इसको E बिंदू पर काट देगी फिर E को T के साथ बिला देंगी तो हमारे पास अब 20 चदरबुज बन जाए कलियर बिल्कुल दोनों के दोनों प्रेशन एक जैसे है अगर आपको एक प्रेशन कलियर हो गया तो दूसरा प्रेशन आटोमेटिक आ जाएगा बिल्कुल सेम परसीजर है दोनों के अंदर आज के लिए इतना ही उसके बाद हम करेंगे अगली एक्सराइस अगर किसी भी परकार की कोई प्रॉब्लम है तो मेरे यूट्यूब कमेंट बॉक्स में कमेंट करना और अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो अपने फ्रेंस के साथ शेयर करना मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना तांकि नए वीडियो जब भी आए तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे तांकि यू